पंजाब सरकार दी नवी खांड नीती उन सार होन ससाइटियां तो खांड साड़े 32 रुपे प्रती क्वेंटर मिलेगी ते ससाइटियां तो खांड दी विक्री होन तो बाद ही किसाना नू गनेदा पैसा मिलेगा सरकार दी इसे नवी खंड नीती दा किसाना विच काफी रोज पाया जा रहा है किसाना दा कहना है कि पहला ही उना दा दो साल दा गन्य दा बकाया पे आ है जदकी कैप्टन सरकार ने उना नू क्या सी कि निजी मिलने पचीर पै किसाना नू सरकार बलो अदा किते जानगे जो की ना काफी हन इस तो अलावा कैप्टन सरकार ने बजट बिची किसाना नो 60-300 क्रोट रुपए भी नहीं देते जो की सरा सर उना नाल नाय इंसाफ ही है इस मौके किसाना ने सरकार पास जालतो जालत उना दी गन्य दी एदाएगी करंदी मांग कीती इसारे में डाया उने कांड़ा है हर जो किसे ने किलों डिनी ओना नहीं है सब्सक्राइब ना ना आरो जोड़ा जान झालता है जिंदार कोशिया और दास किलों लेओं हुंदी किलों भी किलों प्रिया लेओं किसे मिलगा सैघ्जी घटी अगया हुद पिश्य साल twenties teams पिछले साल दी आइस साल दी मड़ा के साथ तक लाख ता साड़ी आजी जडी खांड दी नीती बनाई हो देच में नुए पता लगा ले अजी बता लगा भी ओस साड़ी आनू साड़े पिया के लो साओ के लो जिननाई बुरा हो दा उते साव ना देनी है तो हले पता नहीं पूरा लगा ते यह दे वारे हले कोई जानकरी नहीं है निए सो साड़े बती सो जो रेट रखे हो ता चलो ठीक है पर खांड दा यह होवे भी मार्किट देवेच बेच के सानू पैसा द ता रेनो देधे ओप भीकूगे फैसा नूँ पहे मलूगे ता गया नी को ओर कोई हैगा भी जा इना दे मलाजम जड़े यह उना नू तन्खा घंड बेच के जहां पेदने मलाजम दी किसे ती तन्खा दसो भी केड़े दी रूकिया एना दी मिल मलाजमादी सॉन लो जो ख जाब दी सरकार ने किसानी नू मारंदा नमा कादम जड़ा चोकले आया कि किसान जे मारा उटा साल हैंदा तो नू बेलकोल खत्म ही कार देना आया उस साथिया ने बेच देता इस बती सो पच्वंजार पई ये रूँ खांड बेची जाओगी खांड बेचन तो बाद जड़ की किती जाओगी बहुत मारी नीतिया क्योंकि खांड ये स्याड़िया चो ना लई तेनी साथिये नमा बोज पहुणा कि जदो तुसी खाद लऊंगे ओदे ना ली ते आनू खांड लेनी भी जुरूरी होगी ते पैसा साथिये कोल एस्टेम है नी गन्ने दी दाईगी नह को मारी नीति नहीं हो साथी एक कैप्टन सरकार ने क्या सी कि प्राइबेट मिलना दा जड़ा पचीर पई ये या असी गन्ने दे देने या ओ आज तक बजड़ते साथे 300 क्रोडर पई या रख्या गया ओधा एक कर पईया भी हाले तक नहीं दता गया असी सरकार नूं से च आले चान देद खाये जाने गे